यूट्यूब चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक होगा, लेक्चर होगा, वो कूलाम नियम, कूलाम बल और आवेश जो है उससे संबंधित प्रश्नों पर रहेगा आपका, यानी कि प्रश्नोत्तरी हम करेंगे। लास्ट दो लेक्चर में भी हमने किया था, आज भी हम वही करेंगे। तो आज का लेक्चर आपका प्रश्नोत्तरी। तो देखिए कौन से क्वेश्चन पीछे कंपटीशन एग्जाम में पूछे गए हैं, कैसे क्वेश्चन आते हैं, उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, स्थिर वैद्युत बल का उदाहरण है। किसका? स्थिर वैद्युत बल का उदाहरण है आपका। जब टॉपिक चला था तो यहीं से हमने स्टार्ट किया था आपका स्थिर वैद्युत बल से आपका। ऑप्शन आपको दे रखा है, पहला ऑप्शन आपका असंरक्षी बल। कौन सा बल? असंरक्षी बल। सेकंड ऑप्शन आपका है कूलाम बल। थर्ड ऑप्शन है घर्षण बल और फोर्थ है सभी। तो अब इनमें से आपको बताना है कि कौन सा बल है जो स्थिर वैद्युत बल है इन तीनों में से आपका। तो देखिए असंरक्षी बल नहीं हो सकता, घर्षण बल भी नहीं हो सकता, तो ये दोनों नहीं तो सभी भी नहीं, तो बच कौन सा गया? कूलाम बल। यानी कि जो आपका स्थिर वैद्युत बल है, स्थिर वैद्युत बल के बारे में हम बात करते हैं तो उसमें कौन सा बल आता है आपका? कूलाम बल। दो आवेशों के बीच जो लगता है आकर्षण और प्रतिकर्षण प्रकृति का होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, कूलाम बल, कूलाम बल पालना पालना नहीं करता है, नहीं करता है। ऑप्शन आपका पहला क्रिया प्रतिक्रिया नियम की, दूसरा ऑप्शन आपका व्युत्क्रम व्युत्क्रम वर्ग नियम की, तीसरा ऑप्शन आपका घर्षण बल की, कौन से बल की? घर्षण। चौथा है सभी।
तो अब पूछा गया है कि इनमें से कौन सा है जिसकी कूलाम बल है वो पालना नहीं करता। तो देखिए कूलाम बल है वो क्रिया प्रतिक्रिया के नियम की पालना करता है, व्युत्क्रम वर्ग नियम की पालना करता है, लेकिन घर्षण बल की, किसकी, घर्षण बल की पालना नहीं करता। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो आपका कौन सा होगा, सही ऑप्शन आपका घर्षण बल, यानी कि कूलाम बल है वो इसकी भी पालना करता है। क्रिया प्रतिक्रिया नियम कौन सा है, न्यूटन की गति का तीसरा नियम, जिसमें प्रत्येक क्रिया के विपरीत और बराबर क्या होती है, प्रतिक्रिया, तो उसकी पालना करता है। व्युत्क्रम वर्ग नियम की पालना करता है, लेकिन घर्षण बल की पालना नहीं करता। तो ऑप्शन क्या है आपका सही, इसमें घर्षण बल की कूलाम बल पालना नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका, ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बिल्कुल सिंपल से होते हैं लेकिन गलती कर बैठते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, निर्वात में, किसमें, निर्वात में के का मान, के का मान होता है, निर्वात में के का मान होता है। पहला ऑप्शन है nine into ten to power ten newton metre square per coulomb square. Second option आपका nine into ten to power nine newton metre square per coulomb square. Third option है आपका nine into ten to power minus nine newton metre square per coulomb square. And fourth option है आपका nine into ten to power nine coulomb square per newton metre square आपका। तो अब यहाँ पर हमें चेक करना है के का मान निर्वात में कितना होता है, हमें पता होना चाहिए आपका। अब देखिए जो के है उसका जो मान होता है, हमने जब टॉपिक पढ़ा था उसमें पढ़ा बताया था कि के का मान निर्वात में होता है नौ गुणा दस की घात नौ। चलो यहाँ अब देखिए ये जो मान है वो इसमें और इसमें भी मिल रहा है आपको। यहाँ माइनस है तो ये नहीं हो सकता, ये दस है तो ये भी नहीं हो सकता। अब ये दो बच गए, इन दोनों में हमें चेक करना है। अब देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इनका और इसका जो मात्रक है वो दोनों का अलग अलग है। तो इसका जो मात्रक होता है वो होता है newton metre square per coulomb square आपका। तो ये वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा, करेक्ट होगा आपका। आगे क्वेश्चन देखिए आपका, अगला क्वेश्चन क्या है कि क्वेश्चन नंबर फोर्थ, यदि Q one Q two is greater than zero हो तो, हो तो आवेशों के बीच, आवेशों के बीच बल की प्रकृति, बल की प्रकृति होगी। यानी कि हमें ये दे रखा है Q1 Q2 का गुणनफल जीरो से ज़्यादा है, तो जो आवेश है, दो आवेश ये हैं, तो इनके बीच में जो बल लगेगा वो कौन सी प्रकृति का होगा। मैं ऑप्शन दे देता हूं, सोचना आप कौन सा होगा। आकर्षण प्रकृति, सेकंड ऑप्शन आपका प्रतिकर्षण, कौन सा प्रतिकर्षण आपका, थर्ड ऑप्शन आपका क्या होगा, थर्ड ऑप्शन आकर्षण प्रतिकर्षण, क्या होगा, आकर्षण प्रतिकर्षण, प्रतिकर्षण, और फोर्थ ऑप्शन सभी या फिर नन, कोई भी नहीं आपका। तो ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि यदि Q1 Q2 is greater than zero हो तो आवेशों के बीच की जो प्रकृति है उस प्रकृति कैसी होगी, आकर्षण की होगी या प्रतिकर्षण की। तो यहाँ पर ये कंडीशन है, इस कंडीशन के अनुसार हमें ये मतलब है कि Q1 और Q2 का गुणनफल दिया हुआ है, किससे ज़्यादा, जीरो से ज़्यादा, और जीरो से ज़्यादा कौन सा होगा, प्लस वन हो सकता है, प्लस टू हो सकता है, प्लस थ्री हो सकता है, इस प्रकार से हो सकता है आपका। तो यानी कि जब इन दोनों का गुणनफल हम करेंगे तो प्लस साइन मिलेगा। प्लस साइन कब मिल सकता है, जब आपका Q1 क्या हो, पॉजिटिव हो, Q2 क्या हो, पॉजिटिव हो। एक तो ये कंडीशन हो सकती है, या फिर Q1 negative हो और Q2 भी क्या हो, नेगेटिव हो। इस कंडीशन में भी हमें क्या मिल सकता है, पॉजिटिव साइन मिल सकता है। तो यहाँ से क्या रिजल्ट मिला कि दोनों आवेशों की प्रकृति समान है। कैसी है, समान, यानी कि दोनों की प्रकृति या तो प्लस प्लस है या फिर माइनस माइनस है। तो प्रकृति समान होने के कारण, क्या होने के कारण, प्रकृति समान जब होगी तो समान प्रकृति के आवेशों में कौन सा बल लगेगा आपका, प्रतिकर्षण बल लगेगा। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा, इनके बीच लगने वाला बल कैसा होगा, प्रतिकर्षण प्रकृति का होगा। अब इसी में आपका सेकंड क्वेश्चन पूछ लिया जाए, इसी को रिपीट करें थोड़ा सा। अब कंडीशन आपको दे दी जाए चेंज करके कि क्या कंडीशन आपको दे रखी है। देखिए कि यहाँ पर अब जो कंडीशन है वो ये है आपकी। अगला क्वेश्चन, यदि Q1 Q2 is less than zero हो, Q1 Q2 is less than zero तो आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है उसकी प्रकृति कैसी होगी। तो यहाँ पर देखिए अब आकर्षण हो सकता है, प्रतिकर्षण, आकर्षण प्रतिकर्षण या नन, कौन सा ऑप्शन होगा। तो हमें यहाँ पता होना चाहिए कि Q1 ये इन दोनों का जो गुणनफल है, किसका, Q1 और Q2 का जो गुणनफल है वो जीरो से छोटा है, और जीरो से छोटा होगा तो जो मान हमें मिलेगा वो ऋणात्मक मिलेगा, यानी कि नेगेटिव वैल्यू। तो ये तभी पॉसिबल है जब Q1 positive हो और Q2 क्या हो, नेगेटिव हो, या हम कहें Q1 negative हो और Q2 क्या हो, पॉजिटिव हो आपका, तभी इन दोनों का गुणनफल करेंगे तो ऋणात्मक मान हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अब हमें क्या पता लगा कि दोनों ही जो आवेश हैं, इन दोनों आवेशों की प्रकृति क्या है, समान प्रकृति नहीं है, विपरीत, एक के ऊपर प्लस है तो दूसरे पे माइनस है, तो विपरीत प्रकृति का होने के कारण विपरीत प्रकृति के आवेशों में कौन सा बल लगेगा? आकर्षण प्रकृति का, यानी कि कैसा बल लगेगा इनके बीच में? आकर्षण बल लगेगा। तो यहाँ ऑप्शन, तो ये ध्यान रखना आपका कि यदि कंडीशन आपकी Q1 Q2 is greater than zero है तब तो प्रतिकर्षण होगा, और यदि Q1 Q2 is less than zero है तब क्या होगा? आकर्षण होगा आपका, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया हुआ है अगले क्वेश्चन में भी, तो ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो कंफ्यूज कर देते हैं काफ़ी बार, तो इनको अच्छे से सॉल्व करके पढ़ करके करना आप। अगला क्वेश्चन आपका, दो आवेशों के बीच, दो आवेशों के बीच यदि दो आवेशों के बीच जो निर्वात में, निर्वात में स्थित हैं उनके बीच, उनके बीच कांच की छड़ रख दी जाए, रख दी जाए तो बल होगा। पहला ऑप्शन बढ़ेगा, बढ़ेगा, सेकंड ऑप्शन घटेगा, थर्ड ऑप्शन नियत रहेगा, नियत रहेगा, चौथा ऑप्शन सभी। यानी कि दो आवेश हैं, ठीक है, वो कहाँ रखे हुए हैं? निर्वात में रखे हुए हैं। पहले निर्वात में, मान लो इस प्रकार से एक आवेश ये, एक आवेश ये, इनके बीच की दूरी स्मॉल are, ये कहाँ रखे हुए हैं? निर्वात में रखे हुए हैं। अब इनके बीच में एक कांच की छड़ हमने रख दी, तो यहाँ पर एक माध्यम आ गया, क्या आ गया? माध्यम। और माध्यम आते ही कूलाम बल परिवर्तित हो जाता है। तो जो कूलाम बल है, जैसे ही माध्यम आ जाएगा तो माध्यम के कारण कूलाम बल का मान कम हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पर जैसे ही हम कांच की छड़ रख देंगे तो उसके कारण कूलाम बल क्या हो जाएगा? घट जाएगा। तो क्या आएगा आपका? घटेगा। ये ऑप्शन सही होगा आपका। तो याद रखना इसको आपका। यदि लोहे की कोई वस्तु रख दी जाए या चालक पदार्थ रख दिया जाए तब जीरो हो जाएगा, और यदि कोई पैरावैद्युतांक पदार्थ रख दिया जाए या अचालक पदार्थ रख दिया जाए तब बल का मान कम हो जाएगा। तो यहाँ पर अब अगला क्वेश्चन आपका कि कूलाम बल का मान, कूलाम बल का मान अधिकतम, अधिकतम होता है, यानी कि कूलाम बल का मान कहाँ अधिकतम होता है? पहला ऑप्शन है चालक में, चालक में यानी कि चालक पदार्थ। सेकंड आपका ऑप्शन आपका निर्वात में, कहाँ पर? निर्वात में। थर्ड ऑप्शन आपका अचालक, में, अचालक पदार्थ या परावैद्युतांक। फोर्थ ऑप्शन आपका सभी। तो देखिए कूलाम बल का मान सबसे अधिकतम कहाँ होता है, इसका हमने डिस्कशन किया था। और कूलाम बल जो सर्वाधिक होता है वो कहाँ होता है, निर्वात में, या इसको ऐसा भी लिख सकते हैं मुक्त आकाश में। कैसा? मुक्त आकाश में, या इसको कह सकते हैं हवा में। क्या कह सकते हैं, हवा में। निर्वात न देकर के ये कंडीशन भी आपको दी जा सकती है। तो इन कंडीशन में आपका कूलाम बल क्या होता है, अधिकतम होता है। सबसे कम यानी कि यहाँ चालक पदार्थ में जीरो होता है, और अचालक में अभी बताया कि अचालक पदार्थ के कारण कूलाम बल का मान घट जाता है आपका। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, और क्वेश्चन नंबर एट है आपका निर्वात में, क्वेश्चन नंबर एट, निर्वात में कूलाम बल, कूलाम बल होता है। पहला ऑप्शन अब फॉर्मूले के रूप में दे रखा आपको F equals to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. Second option F equals to one upon four pi epsilon Q one Q two upon R square. Third option आपका दिया हुआ है F equals to one upon four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two upon R square. Fourth option है सभी। तो यहाँ पर हमें बताना है ये सभी वैल्यू तो सेम है, फोर पाई भी सब में सेम है, लेकिन डिफरेंस क्या है, यहाँ अपसाइलन जीरो, यहाँ अपसाइलन जीरो, अपसाइलन आर है, यहाँ अपसाइलन आपका। तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो देखिए निर्वात में हमने पढ़ा था कि कूलाम बल जो निर्वात में होता है उसका मान होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. आपका क्या होता है, F equals to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. तो ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा कि निर्वात में आपका, तो निर्वात में याद रखना ये वैल्यू और ये तो सेम रहेगा। जब अपसाइलन जीरो लिखा हुआ दिखाई दे जाए आपको तो वो आपका कहाँ पर मिलेगा, निर्वात में। ये आपका माध्यम में, ये और ये दोनों ही क्या है आपके माध्यम में। हमने पढ़ा कि अपसाइलन, चलो आगे बात करेंगे हम। तो यहाँ पर जो निर्वात है उसमें आपका कूलाम बल का मान ये होता है। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, सही संबंध है, सही संबंध है। पहला ऑप्शन है K equals to one upon four pi epsilon सेकंड ऑप्शन आपका K equals to one upon four pi epsilon zero, third option आपका K equals to one upon four pi epsilon zero epsilon R, और फोर्थ है सभी। अब इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि सही संबंध है ये पूछा गया है, K की वैल्यू हमें दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें कंडीशन नहीं दे रखी, हमें कोई कंडीशन नहीं दे रखी, हमें केवल पूछा सही संबंध है। तो सही संबंध ये भी है, ये भी है और ये भी, तो यानी कि कौन सा ऑप्शन होगा, सभी, सही संबंध सभी है। लेकिन यदि यहीं पर इसी क्वेश्चन में आपका ये कह देता सही संबंध है किसमें, निर्वात में, क्या दे देता आपका, निर्वात में, तब आपका सभी नहीं आता, तब आपका ऑप्शन क्या आ जाता, तब ऑप्शन आता आपका सही संबंध निर्वात में के का मान कितना होता है, one upon four pi epsilon naught के इक्वल होता है। अब देखिए आगे और क्वेश्चन, तो के का मान कितना होता है निर्वात में, one upon four pi epsilon naught आपका। अगला क्वेश्चन है, कोई आवेश, कोई आवेश Q0 किसी अन्य आवेश, अन्य आवेश Q के चारों ओर, चारों ओर वर्ताकार, वर्ताकार पथ में चक्कर लगाता है, तो Q0 को घुमाने में कौन से पथ पर, वर्ताकार पथ पर घुमाने में किया गया, किया गया कार्य होगा, कार्य होगा। ऑप्शन आपका पहला ऑप्शन है एक जूल, सेकंड ऑप्शन आपका शून्य, थर्ड ऑप्शन आपका अनंत, फोर्थ ऑप्शन आपका सभी। तो एक आवेश है Q0 जो Q के चारों ओर वर्ताकार पथ में क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। तो इसके द्वारा जब वो वर्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है तो किया गया कार्य कितना होगा आपका, या हम कहें ऐसे इसको समझें, मान लो कि ये आपका आवेश है Q, यहाँ आपका ये वर्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है, कौन चक्कर लगा रहा है आपका, यहाँ मान लिया ये रेडियस आर हो गई इसकी, मान ली हमने सपोज कर ली कितनी दूरी, यहाँ पर आपका Q0 आवेश है, ये ऐसे चक्कर लगा रहा है या ऐसे चक्कर लगा रहा है, हम मान लें इधर से भी कर लगा सकता है या फिर इधर से भी लगा सकता है, ठीक, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब देखो ये जो आवेश है ये इसके ऊपर बल लगाएगा, कौन सा बल, दो आवेश है, मान लो ये दोनों ही पॉजिटिव पॉजिटिव हैं आपके, नेगेटिव नेगेटिव भी हो सकते हैं या एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, वो कोई दिक्कत नहीं। ये इसके ऊपर बल लगाएगा तो इसके कारण इसके ऊपर लगने वाले बल की दिशा होगी वो इधर होगी, ऊपर की ओर, इधर होगी आपकी, और ये जो आवेश है वो इधर चक्कर लगा रहा है, यानी कि इस पॉइंट की यदि हम बात करें कि इसके कारण लगने वाला बल तो ये है, एक्चुअल में थ्री डी आपका, तो ऐसे आपका बल लग रहा है, ठीक है, और वो चक्कर ऐसे लगा रहा है इसके चारों ओर, तो यानी कि यहाँ की हम बात करें इस पॉइंट पर तो ये एंगल कितना हो गया 90 डिग्री। अब मान लो यही Q0 आवेश यहाँ पहुँच गया, तो अब ये इसके ऊपर इधर बल लगाएगा, क्या लगाएगा, इधर बल, और ये इधर गति करेगा आपका, तो अब भी एंगल कितना है 90 डिग्री आपका। ऐसे ही यहाँ जाए, हर एक पॉइंट की यदि हम बात करें तो इसके और इसके बीच में जो एंगल बनेगा बल का वो कितना होगा 90 डिग्री। तो किया गया कार्य होता है वो होता है F D S cos theta. Theta कितना है 90 डिग्री, हर कंडीशन में 90 डिग्री, तो किया गया कार्य कितना हो जाएगा एफ डी एस कॉस 90, और कॉस 90 का मान कितना होता है जीरो, कितना होता है जीरो, तो यहाँ जीरो रख देंगे तो किया गया कार्य कितना हो जाएगा जीरो के बराबर। तो यानी कि जो आपका ऑप्शन है कि कोई आवेश किसी अन्य आवेश के वर्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है तो किया गया कार्य कितना होगा शून्य के बराबर होगा आपका। ये ध्यान रखना कि वर्ताकार पथ में यहाँ चक्कर लगा रहा है तो क्या होगा आपका शून्य। इसका कारण क्या है कि हाँ यहाँ पर जो बल लग रहा है इन दोनों आवेशों के बीच में वो कौन सा बल है, स्थिर वैद्युत बल है आपका, और स्थिर वैद्युत बल एक घर्षण सॉरी संरक्षी बल होता है। कैसा बल होता है, संरक्षी बल। उसके कारण यहाँ पर किया गया कार्य कितना होगा जीरो के बराबर होगा। तो ये था हमारा आज का प्रश्नोत्तरी का लेक्चर आपका। अगले वीडियो में, अगले लेक्चर में हम प्रकाश के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर हमारा कूलाम बल है वो कंप्लीट हो चुका है। बाकी यदि और क्वेश्चन हमें मिलेंगे तो और कभी नेक्स्ट लेक्चर में कभी डाल देंगे, उसको सर्च करेंगे। तो अगला जो हमारा लेक्चर होगा वो प्रकाश से संबंधित होगा।